हेलो दोस्तों, इस वीडियो में आपको बताऊंगा सैमसंग गैलेक्सी ए तेईस के एलसीडी के सेक्शन के बारे में। तो हमारा जो कई बार डिस्प्ले ब्लू या वाइट या कोई ग्राफिक नहीं आता तो हम उसको किस प्रकार रिपेयर करेंगे। तो ये हमारी यहाँ पे सप्लाइयाँ हैं, आप देख सकते हैं। तो आपको इन पॉइंटों पे यहाँ पे सब पे रीडिंग लेना है और आपका कोई ट्रैक मिसिंग आए तो आपको वीडियो में देखकर जंपरिंग करना है और जो जंपर करने लायक ट्रैक होगा वो आपको जंपर करना है सिर्फ। तो आप देख सकते हैं ये हमारा B D T L C D की जो रेड कलर से है, तो ये कुछ लाइन दी हुई है, आप देख सकते हैं यहाँ पे। तो सबसे पहले मैं आपको वोल्टेज वाली लाइन दिखाता हूँ वन पॉइंट एट की। तो ये हमारा वन पॉइंट एट वोल्टेज है, तो आप देख सकते हैं। तो ये हमारा यहाँ पे ये बी पी एच पावर सप्लाई और ये एक और सप्लाई यहाँ पे एल सी डी की इनेबल वन पॉइंट एट की। तो ये दो सप्लाई हैं, इनको भी आपको चेक करना है कि हमारा ये वोल्टेज बनना है नहीं बनना। तो ये, ये वोल्टेज हमारा किस आईसी से बन रहा है वो आपको दिखाता हूँ। तो ये दोस्तों हमारा जो वोल्टेज वन पॉइंट एट बन रहा था वो इस आईसी से बन रहा है, तो आप देख सकते हैं। और इसके बाद जो इसकी जो सप्लाइयाँ हैं वो सारी सप्लाई मैं आपको दिखाता हूँ। तो इन सप्लाइयों की आपको सबसे पहले जी आर लेनी है रीडिंग। तो ये जो सप्लाई है दोस्तों हमारे यहाँ से सीधे निकलने के बाद ये हमारी सारी सप्लाई लगभग हमारा सीधा सी पी यू के अंदर है। मगर ये एल सी डी रीसेट की लाइन में यहाँ पे एक रजिस्टर लगा है यहाँ पे जो ऑरेंज कलर से दी हुई है। तो इस लाइन के हटने से भी कई बार हमारी प्रॉब्लम आती है। और ये वन पॉइंट एट की लाइन यहाँ पे गई हुई है जो कि एल सी डी इनेबल सिग्नल, तो ये भी सी पी यू के अंदर ही है। तो इस तरीक़ा से आप सोल्यूशन कर सकते हैं दोस्तों।